PCS Current News में अभी की खबर है, भारत मलेशिया संयुक्त सैन्य अभ्यास Harimau Shakti 2022। हाल ही में भारत मलेशिया संयुक्त सैन्य अभ्यास Harimau Shakti 2022 की शुरुआत की गई। यह अभ्यास मलेशिया के Kluang स्थित पुलाई में 28 नवंबर से 12 दिसंबर तक आयोजित किया जाएगा। आपको बता दें कि Harimau Shakti अभ्यास भारत और मलेशियाई सेना के बीच आयोजित किया जाने वाला वार्षिक प्रशिक्षण अभ्यास है। यह अभ्यास वर्ष 2012 से आयोजित किया जा रहा है। इस वर्ष इस अभ्यास में भारतीय सेना की गढ़वाल राइफल रेजिमेंट और मलेशियाई सेना की Royal Malay Regiment भाग ले रही हैं। अभ्यास के दौरान दोनों देशों के सैनिक अपने विभिन्न अभियानों से प्राप्त अनुभवों को एक दूसरे के साथ साझा करेंगे ताकि दुर्गम वन क्षेत्रों में किए जाने वाले अभियानों की योजना बनाने और उन्हें पूरा करने के संबंध में पारस्परिक समन्वय को बढ़ाया जा सके। साथ ही वन क्षेत्रों में पारंपरिक अभियानों के लिए बटालियन स्तर की कमांड प्लानिंग एक्सरसाइज और कंपनी स्तर की फील्ड ट्रेनिंग एक्सरसाइज भी की जाएगी। यह अभ्यास भारतीय सेना और मलेशियाई सेना के बीच रक्षा सहयोग को बढ़ाएगा और दोनों देशों के बीच द्विपक्षीय संबंधों को मजबूती देने का भी काम करेगा। चलिए नजर डालते हैं भारत मलेशिया संबंधों पर। तो भारत ने वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में मलेशिया के साथ राजनयिक संबंध स्थापित किए थे। भारत और मलेशिया ने व्यापक आर्थिक सहयोग समझौते यानी सीईसीए पर हस्ताक्षर किए हैं, जो कि एक मुक्त व्यापार समझौता यानी एफटीए है। मलेशिया आसियान में तीसरा सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार है। भारत और मलेशिया के बीच पाम ऑयल व्यापार है, जो कि मलेशिया के पक्ष में है। मलक्का जल डमरू मध्य और दक्षिण चीन सागर जैसे व्यस्त समुद्री मार्गों से घिरा मलेशिया भारत की एक्ट ईस्ट नीति और भारत की समुद्री संपर्क रणनीतियों के लिए महत्वपूर्ण है। भारत और मलेशिया ने अक्टूबर 2010 में पारंपरिक चिकित्सा के क्षेत्र में सहयोग पर एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। मलेशिया में 7.2% आबादी भारतीय मूल की है।